नरेंद्र मोदी लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं, जिसे लेकर रांची बीजेपी प्रदेश कार्यालय में जश्न मनाया गया। बीजेपी कार्यकर्ताओं ने मिठाइयां बांटकर एक दूसरे को बधाई दी। वहीं झारखंड से भी मंत्रिमंडल में चेहरे शामिल हो सकते हैं, जिसमें पिछली सरकार में केंद्रीय राज्य शिक्षा मंत्री रही अन्नपूर्णा देवी का नाम भी सामने है। और इसी पर और ज्यादा जानकारी ले झारखंड संपादक अनुराग जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। देखिए अनुराग जी, तीसरी बार प्रधानमंत्री की पद की शपथ ले सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और ऐसे में झारखंड के समर्थकों में भी भारी उत्साह देखी जा रही है। मिठाइयां बांटकर एक दूसरे को बधाई दी जा रही है। मंत्रिमंडल की अगर बात की जाए तो किन किन का नाम सबसे ज्यादा सुर्खियों में है?
जी शिखा, बिल्कुल नरेंद्र मोदी की जीत के बाद या यूं कह लें कह लें NDA की जीत के बाद झारखंड में भी खुशी की लहर है और बीजेपी ऑफिस में लगातार सेलिब्रेशन का दौर चल रहा है, मिठाइयाँ बांटी जा रही है। हालांकि जिस दिन रिजल्ट था उस दिन काफ़ी लेट हो गया था, तो उस दिन कोई सेलिब्रेशन नहीं हुई थी, लेकिन उसके बाद अगले ही दिन से पाँच तारीख से ही लगातार सेलिब्रेशन का दौर जारी है।
जी।
और रह गई बात, अगर अब हम मोदी कैबिनेट में जगह की बात करें तो उस रेस में सबसे आगे अन्नपूर्णा देवी चल रही हैं, क्योंकि अर्जुन मुंडा के हारने के बाद झारखंड से वैसा कोई नेता अभी नहीं है जो कैबिनेट में जिसे जगह मिले। हालांकि अब क्योंकि एक वो महिला नेता भी हैं और जिस वजह से भी हो सकता है रेस में वो सबसे आगे चल रही हैं। वहीं दूसरा नाम अभी एक और आ रहा है निशिकांत दुबे का, क्योंकि निशिकांत दुबे कई बार वहां से सांसद रह चुके हैं और अपने क्षेत्र में उन्होंने काम भी काफी अच्छे किए हैं और अन्नपूर्णा देवी अन्नपूर्णा देवी ने भी काफी अच्छे काम किए हैं, लेकिन रेस में सबसे आगे अन्नपूर्णा देवी चल रही हैं और उसके बाद जो दूसरा नाम आ रहा है वो है निशिकांत दुबे का।
जी।
वहीं अगर हम आजसू की बात करें तो चंद्रप्रकाश चौधरी भी अपने सीट से जीते हैं क्योंकि NDA को आजसू सपोर्ट कर रही है। तो वहीं सुदेश महतो का कहना है कि हम बिना किसी शर्त के मोदी सरकार को समर्थन करते हैं और आजसू पहले भी आजसू की तरफ से कोई डिमांड नहीं थी और इस बार भी आजसू ने अपने तरफ से कोई डिमांड नहीं रखी है। वहीं अगर हम बात करें रांची सांसद संजय सेठ और जमशेदपुर से विद्युत वरण महतो, तो दोनों के प्रोफाइल को दिल्ली मंगाया गया है क्योंकि विद्युत वरण महतो तीसरी बार सांसद बने हैं जमशेदपुर से और वहीं संजय सेठ दूसरी बार।
कंटिन्यू जीतते आ रहे हैं ये लोग, तो इनके ये दोनों के प्रोफाइल को दिल्ली मंगाया गया। हो सकता है बाद में इन्हें शामिल किया जाए, लेकिन अभी जो सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि हो सकता है कैबिनेट में जो एक जगह अभी तुरंत मिलेगी वो उस नाम उस रेस में सबसे आगे अन्नपूर्णा देवी चल रही हैं और अगर किसी को दूसरा मौका मिलता है तो वो आ, आपके ये निशिकांत दुबे होंगे। तो अब देखने वाली बात यह होगी कि कब तक ये सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, लेकिन अन्नपूर्णा देवी की अगर हम बात करें तो वो रेस में सबसे आगे चल रही हैं अभी। जी शिखा।
बिल्कुल अनुराग जी, जिस तरीके से आपने बताया कि इस रेस में सबसे आगे अन्नपूर्णा देवी चल रही हैं और पिछली सरकार में भी केंद्रीय राज्य शिक्षा मंत्री वो रही हैं, ऐसे में कोडरमा की जनता की अगर बात की जाए तो इस संभावना को लेकर वो कितने उत्सुक नजर आ रहे हैं?
जी बिल्कुल, कोडरमा की जनता में भी काफ़ी उत्सुकता है और खुशी की लहर भी है, क्योंकि कोडरमा की जनता को भी कहीं ना कहीं इसका आभास है कि हो सकता है अन्नपूर्णा देवी को कैबिनेट में जगह मिले, तो कहीं ना कहीं उस राज्य शहर के लिए भी, उस जिला के लिए भी अच्छी बात है। और कोडर, कोडर, कोडरमा से आती हैं वो अन्नपूर्णा देवी के जितने समर्थक हैं, उनके जितने चाहने वाले लोग हैं, सभी खुश हैं और सभी को लगता है अगर इन्हें मोदी कैबिनेट में जगह मिलती है तो ये कोडरमा के लिए भी काफ़ी बड़ी बात होगी और उनके लिए भी गौरव की बात होगी कि अन्नपूर्णा देवी को कैबिनेट में जगह मिलती है। हालांकि अभी हमें इंतजार करना होगा और थोड़ा सा इंतजार इसके लिए और लगेगा। अब देखने वाली बात ये होगी कब तक चीज पोर्टफोलियो चीजें क्लियर हो जाती हैं और किस किस को झारखंड से जगह मिलती है। चार नाम की जो हमने चर्चा की है, अन्नपूर्णा देवी, निशिकांत दुबे, विद्युत वरण महतो और संजय सेठ।
जी।
संजय सेठ और विद्युत वरण महतो के प्रोफाइल को दिल्ली मंगाया गया है, जो हमारे पास खबर आई है। हो सकता है इन्हें बाद में शामिल किया जाए या इनके प्रोफाइल पर डिस्कशन किया जाए, लेकिन दो नाम जो अभी रेस में सबसे आगे चल रहे हैं वो है अन्नपूर्णा देवी और निशिकांत दुबे।
हम्म।
जी शिखा।
बिल्कुल अनुराग जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी हमसे साझा करने के लिए।